जब भी हम वर्ल्ड वॉर टू के बारे में सोचते हैं तो पहली इमेज दिमाग में क्या आती है? कुछ लोगों के मन में आता होगा स्टालिनग्राड का बैटल, कुछ लोगों के मन में आता होगा पर्ल हार्बर, जर्मनी का इन्वेजन फ्रांस का, जब हिटलर खड़ा है एफिल टावर के सामने। तो ऐसी कुछ इमेजेस हैं या विजुअल्स हैं जो दिमाग में आते हैं। मैंने एक्चुअली अपने दोस्तों से पूछा कि तुम्हारे मन में वर्ल्ड वॉर टू बोलने से सबसे पहले दिमाग में क्या आता है, तो जो सबसे ज्यादा मुझे आंसर सुनने को मिला वो था कि सेविंग प्राइवेट रायन में जो ओपनिंग सीन है ना ओमाहा बीच वाला, वो उनके दिमाग में आता है। जो डी डे की लैंडिंग्स हुई थी उसको वर्ल्ड वॉर टू के साथ अक्सर जोड़ लिया जाता है। तो वर्ल्ड वॉर टू का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और सिग्निफिकेंट इवेंट था नॉर्मंडी की लैंडिंग्स, और उसके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। अगर आप ये मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि मैंने एक पूरी वर्ल्ड वॉर टू की सीरीज बनाई है जिसमें मैंने एपिसोड वन से लेके ये एपिसोड 56 है, तो आप समझ सकते हैं कि मैंने काफी डिटेल में इसको कवर किया है। और इस एपिसोड में हम बात करेंगे Normandy Landings की, जब एलाइज ने फाइनली वेस्टर्न फ्रांस में एंटर कर गए। कहानी शुरू होती है जून 1941 से। ये वो महीना था जब हिटलर ने डिसाइड कर लिया कि भाई उसको अपने ईस्टर्न साइड पे जो सोवियत यूनियन है उनके ऊपर हमला करना है। सोवियत यूनियन एक बहुत बड़ा कंट्री है। अगर आप उस समय का मैप देखें और आप कंपेयर करें कि जर्मनी की साइज देखिए और सोवियत यूनियन की साइज देखिए, बहुत ही बड़ा कंट्री था सोवियत यूनियन। परंतु उनकी जो मिलिट्री माइट थी वो उतनी अच्छी नहीं थी जितनी अच्छी जर्मनी की थी। जर्मनी के पास एक स्ट्रॉन्ग मिलिट्री थी, उनकी लीडरशिप बहुत ही स्ट्रॉन्ग थी। उसके अलावा जर्मनी के पास नए नए तरह के इक्विपमेंट थे, उनके पास पैंजर्स थे, उनकी एयरफोर्स जिसका नाम लुफ्टवाफे था वो इतनी स्ट्रांग हो गई थी कि पूरे यूरोप में ऐसी किसी भी देश की एयरफोर्स नहीं थी जो जर्मनी की एयरफोर्स के साथ टक्कर ले पाए। तो इन सारे बातों की वजह से हिटलर के मन में ये कॉन्फिडेंस था कि जैसे उसने फ्रांस को हरा दिया और यूरोप में बाकी जो और कंट्रीज थे, ऑस्ट्रिया को हराया था, चेकोस्लोवाकिया को उसने हराया था, इन सारे कंट्रीज को हरा दिया तो वो सोवियत यूनियन को भी हरा देगा। और उसने एक बहुत बड़ा एक मिशन प्लान किया जिसको ऑपरेशन बारबरोसा कहते हैं। और शुरुआत में ऑपरेशन बारबरोसा अच्छा जा रहा था, बट 1942 में आके इस, क्योंकि इतनी बड़ी कंट्री थी सोवियत यूनियन, तो इसमें ऑब्वियसली प्रॉब्लम्स होनी थी जर्मनी को। और उन्होंने प्लानिंग इस तरह से नहीं की थी कि अगर सोवियत रेजिस्टेंस हाई हुआ, मतलब जब वो इन्वेड करेंगे सोवियत यूनियन को और वहां की जो आर्मी है वो रेजिस्टेंस दिखाएगी, वो उनको इतने अच्छे से जीतने नहीं देगी, तो वो कैसे अपने रॉ मटेरियल्स को सप्लाई बना के रखेंगे, कैसे वो आगे बढ़ते रहेंगे। इस चीज की प्लानिंग अच्छी नहीं थी। और उसी के साथ फिर मौसम की बात, हमेशा से सोवियत यूनियन और रशिया का ये एडवांटेज रहा है कि ठंडियां वहां पे बहुत ही बहुत ही क्रूर होती हैं। तो जब ठंडी के मौसम में पैंजर डिवीजन उनके चल रहे थे तो देख रहे थे कि भाई उनके उनका जो इंजन ऑयल है वो सूख जा रहा है, उनकी गाड़ियाँ चल ही नहीं पा रही हैं। तो इस वजह से भी इनका जो एडवांस है जर्मनी का वो स्लो हो गया सोवियत यूनियन के अंदर। अच्छा 1942 में स्टालिन ने जब देखा कि भाई पूरा इन्वेजन हो रहा है उसकी कंट्री का, तो उसने फिर जो एलाइज थे यानी ब्रिटेन और अमेरिका, उनको उसने अपील किया कि भाई सारा जो जर्मनी का फोर्स है वो हमारी कंट्री के ऊपर आ रहा है, हमको अगर मिल के जर्मनी को हराना है तो हमको एक दूसरा फ्रंट खोलना पड़ेगा। मतलब एक तो जर्मनी के लिए ईस्टर्न फ्रंट है सोवियत यूनियन, एक वेस्टर्न फ्रंट खोला जाए जिसमें एलाइज यानी ब्रिटेन और अमेरिका इन्वेड करें वेस्टर्न साइड से, फ्रांस को इन्वेड करें, ताकि जर्मन फोर्सेस जो अभी पूरी ईस्ट की तरफ है वो डिवाइड हो और थोड़ी फोर्सेस वेस्ट की तरफ से आए, ताकि हम दोनों को जीतने में आसानी हो। 1942 से ही स्टालिन कह रहे थे सेकंड फ्रंट खोलने के लिए, सेकंड फ्रंट खोलने के लिए, और पहले तो अमेरिकन ने वादा किया कि हाँ हम लोग 1942 में ही खोल देंगे सेकंड फ्रंट, मतलब हम एक्चुअली अटैक कर देंगे फ्रांस के ऊपर। बट फिर चर्चिल जो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा कि भाई हमारी फोर्सेस अभी इतनी स्ट्रांग नहीं हुई हैं कि फ्रांस में हम डायरेक्टली इन्वेड कर पाए, वहां पे जर्मन फोर्सेस बहुत स्ट्रांग है, तो पहले जरूरी यह है कि जर्मनी को हम बाकी जगहों पे कमजोर करें। इसीलिए फिर नॉर्थ अफ्रीका में जो लड़ाई चल रही थी जिसमें जर्मन्स थे, इटालियंस थे, वहां पे फिर एलाइज ने सामना किया जर्मनी का, और वहां पे 1943 में जर्मन्स को हरा दिया एलाइज ने। उसके बाद फिर वापस जब मन बना इन लोग का कि चलो अब वेस्टर्न फ्रांस को इन्वेड करते हैं, तो वापस फिर चर्चिल ने कहा कि वेस्टर्न फ्रांस में अभी भी जर्मन फोर्स बहुत स्ट्रांग है, तो क्यों ना हम पहले इटली पे हमला करें। इटली को चर्चिल ने कहा था कि ये सॉफ्ट अंडरबेली ऑफ यूरोप है, मतलब मेनलैंड यूरोप का नीचे का हिस्सा है और बहुत कमजोर है, इनको हम हरा देंगे आसानी से। और इटली एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्सियल कंट्री थी, और साथ ही साथ इटली का जो लीडर था बेनितो मुसोलिनी, वो हिटलर का दोस्त था, और अगर इटली वॉर से निकल गया तो जर्मनी के ऊपर बहुत ही बुरा असर पड़ेगा। तो फिर फिर उन्होंने वेस्टर्न फ्रांस को इन्वेड नहीं किया एलाइज ने, और फिर वो आ गए इटली की तरफ, इटली पे हमला करने के लिए। इटली में लैंडिंग्स हुई, बट लैंडिंग के बाद ही पता चल गया कि भाई इटली को जीतना उतना आसान नहीं होगा, यहाँ पे जो जर्मन रेजिस्टेंस है वो बहुत स्ट्रांग है। तो सब कुछ करके दूसरी तरफ स्टालिन बहुत ही बेचैन हो रहा था कि क्या है तुम लोग कब से तुमने बोल कर रखा था कि सेकंड फ्रंट ओपन करोगे ओपन करोगे, बट तुम कुछ कर नहीं रहे हो। तो तेहरान में जब कॉन्फ्रेंस हुई 1943 में, तो उन्होंने कहा कि अब तो हमको जाना ही पड़ेगा वेस्टर्न फ्रांस को इन्वेड करने के लिए। और फिर प्लानिंग स्टार्ट हुई, 1943 में ही प्लानिंग स्टार्ट हो गई थी, और 1944 में एकदम जोरों शोरों से हो गया कि अब हमको एक्चुअल प्लान बनाओ कि कैसे क्या करना है, कितनी शिप्स लगेंगी, कितने लैंडिंग क्राफ्ट लगेंगे, कितने ट्रूप्स लाने हैं। इन सारी प्लानिंग्स को फाइनल स्टेज देने का समय आ गया था। तो प्लानिंग स्टेज पे एलाइज ने सोचा था कि कुछ चार जगह उन्होंने सोची थी जो हम वेस्टर्न फ्रांस में जहां पे हम लैंड कर सकते हैं। ये थी ब्रिटनी, कॉटेंटिन पेनिनसुला, पारकले और नॉर्मंडी। अब इन चारों जगहों में जो फर्स्ट दो जगह थी ब्रिटनी और कॉटेंटिन पेनिनसुला, ये क्योंकि पेनिनसुला थे तो एलाइज ये बात जानते थे कि हम लैंड तो यहाँ पे कर जाएँगे, बट एडवांस जो है, मतलब आगे जो बढ़ना है वो मुश्किल हो सकता है क्योंकि ये पेनिनसुला है और इस पेनिनसुला को जर्मन्स ने अगर कट ऑफ कर दिया तो हमारा जो आगे का जो एडवांस है वो पूरी तरह ब्लॉक हो जाएगा। तो ब्रिटनी और जो दूसरी जगह थी उसको उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। अब बचा पाराकले और नॉर्मंडी। पाराकले अगर आप मैप देखें तो एक ऑब्वियस सी चॉइस थी, क्योंकि आप देखिए ब्रिटेन के सबसे नजदीक पाराकले है फ्रांस में। तो अगर आपको अपने ट्रूप्स को पानी से, पानी के रास्ते से आपको फ्रांस में भेजना है तो सबसे छोटा रास्ता ऑब्वियसली आपके लिए सबसे कन्वीनियंट होगा, सबसे आसान होगा, आपको कोई भी खतरा नहीं होगा एयरफोर्स से, क्योंकि उस जमाने तक अटलांटिक के ऊपर total air superiority allied forces के पास थी। तो जानते थे कि हम आसानी से फटाक से ब्रिटेन से यहाँ पे लेके आ जाएँगे और अपने ट्रूप्स को यहाँ पे लैंड कर देंगे पाडाकले में। तो पाडाकले उनके लिए सबसे अच्छी जगह थी, परंतु क्योंकि उनके लिए सबसे अच्छी जगह थी और क्योंकि ये इतना ऑब्वियस था कि इतना कम डिस्टेंस है तो यहीं पे लैंड करेंगे, इसीलिए जर्मन्स भी उस मैप को देख सकते हैं, उनको भी पता था कि यहीं पे लैंड करना इनके लिए सबसे आसान होगा। तो पाडाकले में जो फोर्टिफिकेशंस थे, जो डिफेंसेस थे, वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग थे। तो इसीलिए फिर एलाइड लोगों ने सोचा कि यार पाडाकले में लैंड नहीं करेंगे, हम लैंड करेंगे नॉर्मंडी में, जो पाडाकले के थोड़े से वेस्टर्न साइड पे है। क्योंकि हिटलर भी इस बात को अच्छे से जानता था कि यहाँ पे वेस्टर्न फ्रांस में कभी ना कभी, कभी ना कभी तो एलाइज इन्वेड करेंगे ही करेंगे। इसीलिए उसने 1942 में ही एक ऑर्डर दिया था कि जितना भी वेस्टर्न हिस्सा है फ्रांस का और उसके ऊपर बाकी भी जो कंट्रीज हैं, डेनमार्क हो गया, नॉर्वे हो गया, नीचे स्पेन का बॉर्डर, ये पूरा जो एरिया है इस पे एक स्ट्रॉन्ग फोर्टिफिकेशंस बनाए जाए, यानी कि कोस्टल रीजन्स के ऊपर बड़ी बड़ी गन्स लगाई जाए, माइंस लगाए जाए, ऑब्स्टिकल्स लगाए जाए बीचेस के ऊपर, ताकि कोई भी फोर्स जो आए लैंड करने के लिए वो आसानी से लैंड ना कर पाए। तो ये जो सारा डिफेंस का फोर्टिफिकेशंस बनाए गए थे इनको कहते हैं अटलांटिक वॉल। ये शुरू होते हैं नॉर्वे के टॉप के रीजन से, आपको मैप पे भी दिखाई पड़ रहा होगा, और वहाँ से स्टार्ट होते हैं एकदम बाउंड्री से लगते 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 फाइनली फ्रेंच स्पेनिश बॉर्डर तक ये फोर्टिफिकेशंस थे। और ये जो सारे फोर्टिफिकेशंस थे, जो अटलांटिक वॉल थी, ये सबसे ज्यादा मजबूत थी पाडाकले में। और ये भी एक रीजन था कि क्यों एलाई लोगों ने डिसाइड किया कि हम यहाँ लैंड नहीं करेंगे, हम नॉर्मंडी में लैंड करेंगे। तो इनिशियल जो प्लान था ये लैंडिंग्स करवाने का, ये मई का था, फर्स्ट मई 1944 का। बट फिर जब इस पूरे प्लानिंग के नॉर्मंडी लैंडिंग्स के जो सुप्रीम कमांडर थे वो थे ड्वाइट डी आइजनहावर, जो एक अमेरिकन जनरल थे, वो आए यहाँ पे। और ये जो लैंडिंग्स होने वाली थी ट्वेंटी फर्स्ट आर्मी ग्रुप, इसके कमांडर थे बर्नार्ड शॉ मॉन्टगोमरी, जो कि एक ब्रिटिश जनरल थे। तो जब इन दोनों ने आके इन प्लान्स को देखा कि इनिशियल प्लान्स क्या थे लैंडिंग के, तो उन्होंने कहा कि ये इनफ नहीं है। यहाँ पे जो जर्मन फोर्सेस हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और जितना आपका भी प्लान है उतने से ये काफ़ी नहीं होगा। तो इसीलिए उन्होंने कहा कि दो और डिविजन लगाए जाएं, ज़्यादा मात्रा में सोल्जर्स को यहाँ भेजा जाए और और शिप्स और लैंडिंग क्राफ्ट लाया जाए, इस इन्वेजन को बड़ा बनाया जाए। बट इसमें प्रॉब्लम ये थी कि एलाइड लोगों के पास इतने शिप्स, इतने लैंडिंग क्राफ्ट नहीं थे कि इतने सारे सोल्जर्स को जल्दी जल्दी लैंड करवा पाए। तो वो लैंडिंग क्राफ्ट बनाने के लिए, खरीदने के लिए इस सब में और टाइम लगा। इसीलिए ये जो इन्वेजन है ये पोस्टपोन होके हो गया जून में, जून 1944। बट 1944 में इन्वेजन करना ही था क्योंकि स्टालिन को वो लोग वादा करके आए। तो ये जो पूरा प्लान था कि एलाइड फोर्सेस को जाके फ्रांस को इन्वेड करके वहां पे एक स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाना है, इस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन ओवरलॉर्ड। अब ये जो मेन ओवरलॉर्ड था इसके अंदर बहुत सारे अलग अलग ऑपरेशन थे। तो एक उसका बहुत मेन ऑपरेशन था ऑपरेशन नेपट्यून। इसके अंदर यह प्लान था कि एलाइड लोगों को, सारे फोर्सेस को ब्रिटेन से निकाल के पानी के रास्ते से यहां पहुंचाना है। एम्फीबियस लैंडिंग सक्सेसफुल होनी चाहिए और वहां बीच हेड्स बनने चाहिए। ये था ऑपरेशन नेपट्यून। फिर दूसरी तरफ उनको यह भी इंश्योर करना था कि जब ये सारी जो आ, सारे ट्रूप्स को यहाँ पे लाना होगा, अगर हमको सेफली यहाँ पे लेके आना है तो हमको इंश्योर करना है कि हवा में कोई भी जर्मन एयरफोर्स के प्लेन्स ना हो। तो इस वजह से जर्मन एयरफोर्स को कमजोर करने के लिए एक दूसरा ऑपरेशन ये था कि सारे जितने भी जर्मनी में जहां पे एयरक्राफ्ट बनते हैं और जितना भी उनका एयरक्राफ्ट प्रोडक्शन से रिलेटेड जो भी चीजें हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको डिस्ट्रॉय करना है, उनके ऊपर बॉम्बार्डमेंट करनी है। तो वो एलाइड फोर्सेस का एक अलग से मिशन था जिसका नाम था ऑपरेशन पॉइंट ब्लैंक। फिर जो तीसरा और मेरे ख्याल से सबसे इंपॉर्टेंट जो एस्पेक्ट था ओवरलॉर्ड का, वो था डिसेप्शन। यानी इस बात को इंश्योर करना, इस बात का पक्का करना कि जो लैंडिंग्स होने वाली हैं इसके बारे में जर्मन्स को पता ही ना चले। तो ये जो डिसेप्शन का प्लान था इसका नाम था ऑपरेशन बॉडीगार्ड। ऑपरेशन बॉडीगार्ड के बारे में मैंने इसके पिछले एपिसोड में बात की है, एपिसोड 55। और बॉडीगार्ड के अंदर फिर एक और ऑपरेशन था, ऑपरेशन फोर्टिट्यूड। उसका ये मकसद था कि जर्मन्स को हमको कन्विंस करना है कि हम पाडा कले के रीजन में ही लैंडिंग्स करने वाले हैं, हम नॉर्मंडी नहीं जाएंगे। वो ऐसा करने का रीजन ये था कि वो चाहते थे कि जर्मन्स को लगी रहे कि पाडा कले में लैंडिंग होगी और उनको हम कंफर्म करवा दें ताकि जितनी भी उनकी डिफेंसिव फोर्सेस हैं, उनके फोर्टिफिकेशंस, उनके जो इंपॉर्टेंट जनरल्स हैं, वो कले के रीजन में ही रहें और नॉर्मंडी के पास कोई जाए ना, ताकि हम फटाफट वहां पहुंच जाएं और लैंडिंग करके अंदर चले जाएं फ्रांस के। तो ऑपरेशन फोर्टिट्यूड के लिए एलाइड लोगों ने नकली रबर के टैंक्स बनाए, रबर के ट्रक्स बनाए और बहुत सारे सोल्जर्स को जो एक्चुअली किसी आर्मी के नहीं थे उनको उनका मोबिलाइजेशन करवाया साउथ ईस्ट इंग्लैंड के रीजन में। क्योंकि देखिए अगर आप मैप देखेंगे तो आपको साफ दिखाई पड़ेगा कि साउथ ईस्ट ब्रिटेन से पाडा कले बहुत नजदीक है। तो ताकि जर्मन्स को कन्विंस हो जाए कि पाडा कले में ही लैंडिंग होने वाली है, इसलिए उन्होंने साउथ ईस्ट इंग्लैंड में बहुत सारे ट्रूप्स को इकट्ठा कर दिया। और ऐसा बस ऊपर से ना, ताकि जब वहां से जर्मन एयरफोर्स ऊपर से सर्वेलेंस करे तो उनको नीचे दिखाई पड़े कि यहाँ पे बहुत सारे फोर्सेस हैं, यहाँ पे लैंडिंग क्राफ्ट लगे हुए हैं, यहाँ पे टैंक्स हैं, यहाँ पे ट्रक्स हैं, बट वो सब कुछ नकली था।
और इसीलिए इस इस डिसेप्शन को और कन्विंसिंग बनाने के लिए एलाइड लोगों ने जो सबसे उनके बहुत ही सक्सेसफुल कमांडर थे जॉर्ज पैटन, उनको भी उन्होंने साउथ ईस्ट ब्रिटेन के एरिया में रख दिया और जानबूझ के पैटर्न अलग अलग जगह पे पब्लिक अपीयरेंसेस करते थे, लोगों से मिलते थे, ताकि जितने भी इस एरिया में ब्रिटेन में जर्मनी के जासूस थे उनको दिखाई पड़े कि यार पैटर्न यहाँ पे है और पैटर्न को ही ये लोग सबसे स्ट्रांग मानते थे, तो अगर पैटर्न यहाँ पे है तो यहीं से फिर आ, सारे ट्रूप्स निकल के पाडा कले की तरफ ही जाएंगे। तो एक बहुत ही इलेबोरेट प्लान बनाया था डिसेप्शन का एलाइज ने। नॉर्मंडी की लैंडिंग्स इसलिए भी बहुत बहुत पॉपुलर है क्योंकि इसकी प्लानिंग में बहुत समय लगा था। ऐसा नहीं है कि इसके पहले एलाइड फोर्सेस ने वेस्टर्न फ्रांस में या कहीं पे भी लैंड करने की कोशिश नहीं की थी। 1942 में उन्होंने एक बार कोशिश की थी जिसको डीएप रेड कहते हैं। डीएप दरअसल फ्रांस में एक पोर्ट सिटी है और एलाइड लोगों का मिशन ये था कि वो वहां पे एक छोटी सी फोर्स भेजेंगे और इस पोर्ट सिटी को कैप्चर कर लेंगे। डीएप रेड पूरी तरह फेल हुई थी क्योंकि जब यहाँ पे एलाइड सोल्जर्स लैंड किए तो जो उनके ऑब्जेक्टिव्स थे उन ऑब्जेक्टिव्स को लोग मीट नहीं कर पाए और आधे लोग या तो मारे गए या फिर उनको कैप्चर कर लिया जर्मन्स ने। तो डीएप रेड एक बहुत बड़ा फेलियर था एलाइज के लिए। इस वजह से वो जान चुके थे कि अब अगर हमको कोई एम्फीबियस लैंडिंग करनी है तो उसमें हमको क्या क्या नहीं करना है, वो सब कुछ उन्होंने अपनी डीएप रेड से सीख लिया था। जो डीएप रेड से उन्होंने इंपॉर्टेंट लेसन सीखे उसमें से पहला लेसन ये था कि फ्रांस के बहुत सारे ऐसे पोर्ट्स हैं जिनको उन्होंने बहुत स्ट्रांग तरीके से डिफेंड करके रखा है जर्मन्स ने, तो हमको वहां पे लैंडिंग नहीं करनी है। इसी वजह से कैले को, जैसे मैंने कहा कि उन्होंने रिजेक्ट किया था कि कैले पे बहुत स्ट्रॉन्ग डिफेंसेस थे। दूसरा उन्होंने ये देखा कि हमको एक तगड़ा डिसेप्शन लगाना पड़ेगा, मतलब ऐसा नहीं है कि हमने एक दिन प्लान किया कि लैंड करना जाके लैंडिंग करवा दी, हमको एक दूसरा प्लान चलाना पड़ेगा। जर्मन्स के पास मिस इंफॉर्मेशन, उन तक ये झूठ पहुंचाना होगा कि हम लैंडिंग एक जगह करने वाले हैं बट हम कहीं और लैंडिंग करेंगे। तीसरा उनका लेसन था कि हमको डाइवर्जनरी अटैक्स करने होंगे, मतलब एक जगह यहाँ पे अटैक, एक जगह यहाँ पे अटैक, तीन चार पांच जगह पे एक साथ अटैक करेंगे ताकि उनको पता ना चले कि रियल अटैक कहाँ पे आने वाला है। तो ये तो सारी बातें हो गई एलाइड साइड की प्लानिंग की। अब अगर जर्मन साइड की बात की जाए तो फ्रांस में और लो कंट्रीज में जर्मनी के पास कुल मिला के 50 डिविजन्स थे। तो आप समझ सकते हैं कि बहुत बड़ी फौज यहाँ पे उन्होंने रखी थी फ्रांस के डिफेंस के लिए। और क्योंकि हिटलर को लग रहा था कि शायद नॉर्वे की तरफ से वो इन्वेड ना करें, इसीलिए नॉर्वे में भी बहुत सारे जर्मन ट्रूप्स थे। और 1942 में जैसे मैंने कहा कि हिटलर ने अटलांटिक वॉल का ऑर्डर दिया था, तो ये प्लान तो बहुत अच्छा था कि अटलांटिक वॉल बनाई जाए, बट ये वॉल एक्चुअली इसका जो कंस्ट्रक्शन था वो काफी स्लो हो गया था। जैसे जैसे वॉर बीत रहा था आगे और जर्मनी की हार होने लग रही थी, तो उनके पास रॉ मटेरियल उतना नहीं था, उतना कॉन्क्रीट नहीं था और उतना मैन पावर नहीं था कि जिस प्लान से उन्होंने बनाया था कि एक तगड़ी अटलांटिक वॉल बनाई जाएगी, वो हो नहीं पा रहा था। तो इसी वजह से जो पूरी वॉल थी इसमें बहुत बहुत कम जगहों पे ही स्ट्रॉन्ग डिफेंसेस थे, बाकी जगह पे वॉल वीक थी। तो ये जो पूरी अटलांटिक वॉल है इसमें जो इंपॉर्टेंट कोस्टल रीजन्स थे उनको चेक करने के लिए कि ये स्ट्रांग है कि नहीं, यहाँ पे आए जर्मनी के बहुत famous general field marshal Erwin Rommel.
उन्होंने जब आके यहाँ पे डिफेंसेस को देखा तो उनको बहुत जगह पे लगा कि यार यहाँ पे तो ना अच्छी हालत नहीं है डिफेंस की। तो उन्होंने कहीं कहीं पे उन डिफेंसेस को स्ट्रॉन्ग किया मतलब ज़्यादा माइंस बिछवाई, ज़्यादा गन्स लगवाई वहाँ पे। और जब वो नॉर्मंडी के पास आए तो उन्होंने देखा कि यहाँ की बीचेस जो हैं, ये ऐसा लग रहा है देखने से कि यहाँ पे लैंडिंग्स हो सकती हैं। तो नॉर्मंडी का जो स्पेशली ओमाहा बीच था, वहाँ पे उन्होंने आके कहा कि जितने एग्जिस्टिंग माइंस हैं, उनको ट्रिपल करवा दिया उसने। और पानी में जो ऑब्स्टेकल्स होते हैं, जिनका पर्पज ये होता है कि अगर कोई लैंडिंग क्राफ्ट से ट्रूप्स आ रहे हैं तो उनका लैंडिंग क्राफ्ट बहुत आगे तक ना आ पाए, उनको रोकने के लिए ऑब्स्टेकल्स बनाए गए होते हैं। तो उन्होंने उस ऑब्स्टेकल्स की संख्या बढ़ा दी। रोमल ने एक अलग तरह का डिफेंसिव इक्विपमेंट बनाया, जिसको कहते थे रोमल्स एस्पेरेगस। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग तरह का ऑब्स्टेकल था। इसका फ़ायदा ये था कि ये अगर हाई टाइड है बीच के ऊपर मतलब लहर ऊँची आ रही है तो ये जो ऑब्स्टेकल है, ये पानी के नीचे रहेगा। तो अगर लैंडिंग क्राफ्ट आ रहा है तो उसको ये दिखाई नहीं पड़ेगा कि यहाँ पे एक डंडा लगा हुआ है। तो वो लोग, उनकी लैंडिंग क्राफ्ट आ रहा होगा, आ रहा होगा और यहाँ पे आके डंडे से टकराएगा और वो अटक जाएँगे वहाँ पे। और इस वजह से ट्रूप्स जो है वो फंस जाएँगे और जो फिर मशीन गन्स है वो उनके ऊपर फायर कर सकते हैं। तो रोमल्स एस्पेरेगस भी भर भर के उसने लगवाया यहाँ पे। और अगर आप ये नॉर्मंडी के बीचेस की फ़ोटोज़ देखेंगे तो आपको नज़र आएँगे वो ऑब्स्टेकल्स। इस पूरे टाइम वेस्टर्न फ्रांस में जो जर्मनी की मिलिट्री लीडरशिप है, वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड थी और वो आपस में उलझे हुए थे। रोमल का यह मानना था कि अगर कोई भी इन्वेजन वेस्टर्न फ्रांस से आता है तो उनको हमको बीचेस पे ही रोकना है और बीचेस से उन पे हमला कर उनको उनको वापस भेजना है। रोमल ये मानता था। बट दूसरे लोग जो बाकी हाई कमांड है जर्मनी का, वो ये मानते थे कि नहीं, ये जो लैंडिंग्स होंगी उनको हम रोकने की कोशिश करेंगे, बट उनको हम अंदर भी आने देंगे और तब तक उनको अंदर आने देंगे जब तक वो उनकी जो नेवी है, उनकी नेवी की रेंज से बाहर हो जाए, ताकि नेवी उनको सप्लाई ना कर पाए, उनको बैकअप ना कर पाए। और तब इनको जब यहाँ पे अंदर आ जाएँगे तो इनको हम इंसर्कल कर लेंगे अपने पैंजर डिवीजन को यूज़ करके। तो ये एक बहुत फंडामेंटल डिफरेंस था मिलिट्री लीडरशिप की थिंकिंग में। रोमल कुछ और चाह रहा था और बाकी लीडर्स कुछ और चाह रहे थे, और हिटलर अब तक इस टाइम तक आते आते वो रोमल से थोड़ा थोड़ा खफा होने लग गया था, क्योंकि जब नॉर्थ अफ्रीका में रोमल वहाँ से आया था तो रोमल ने कहा था हिटलर को आके कि यहाँ पे हमारी हालत बहुत खराब हो गई है अफ्रीका में, हमको अपने सोल्जर्स को वहाँ से निकाल लेना चाहिए। तब हिटलर माना नहीं था और हिटलर ने कहा था कि ये रोमल पूरा डिफीटिस्ट हो चुका है, मतलब अब ये हार मानने लगा है। उसके बाद जब इटली की लड़ाई हुई तो ये मानना था रोमल का कि हमको अपना फाइनल स्टैंड, अपना फाइनल डिफेंस बनाना चाहिए रोम के नॉर्थ में। ये बात फिर अच्छी नहीं लगी हिटलर को, क्योंकि वो बोल रहा था कि ऐसे कैसे। फिर दूसरी तरफ़ जो एल्बर्ट केसेलरिंग था वो हिटलर को बहुत पसंद था, क्योंकि वो कह रहा था कि हम रोम के नॉर्थ में नहीं, जो रोमल कह रहा है वैसे नहीं, हम एक गुस्ताव लाइन बनाएँगे जहाँ पे हम सारे एलाइड एडवांस को रोक देंगे। और ये बात अच्छी लगी हिटलर को कि भाई ये कुछ ऐसा कह रहा है जो जो हारने की बात नहीं कर रहा है।
तो अब तक रोमल के साथ जो रिलेशनशिप थी हिटलर की, वो काफी खराब हो चुकी थी। तो इसी वजह से जो रोमल का मानना था कि हम स्ट्रॉन्ग बीचेस बनाएं ताकि यहाँ पे लैंडिंग्स सक्सेसफुल ना हो पाए, उस बात को उतनी तवज्जो नहीं दी गई। बट इसके बाद भी जितना रोमल से हो सकता था वो नॉर्मंडी के बीचेस पे गया, कैले के बीचेस पे गया, और जितना उससे बन पड़ा उसने वहां पे डिफेंसेस, वहां पे जो माइंस हैं, ऑब्स्टिकल्स, उनकी संख्या बढ़वा दी। क्योंकि ये जो पूरा ऑपरेशन है ये बहुत ही बड़े स्केल पे होने वाला था, इसीलिए एलाइड कमांडर्स किसी भी चीज को ऐसा चाहते नहीं थे कि हमने इस चीज पे ध्यान नहीं दिया। तो वो सारी चीज़ों को देख रहे थे कि कितना, कितने आदमी लगेंगे इसमें, कितना इक्विपमेंट लगेगा, कितने लैंडिंग क्राफ्ट लगेंगे, कितना हमको एम्यूनिशन चाहिए और मौसम कैसा रहेगा। क्योंकि देखिए ये ऐसा नहीं था कि आपको 100, 200, 1000, 5000, 10,000 सोल्जर्स को लैंड करवाना है, आपको यहाँ पे लैंड करवाने थे 1.5 लाख से ज्यादा सोल्जर्स। तो कोई भी चीज गलत नहीं होनी चाहिए, किसी भी चीज को मिस नहीं करना है। तो वो मौसम का हाल देख रहे थे, वो ये देख रहे थे कि किस दिन हम लैंडिंग करवाएं, कि मून जो है वो फुल मून है कि अमावस की रात है, उजाला कैसे होगा रात के समय, और क्या उस दिन टाइड्स ऊंची होंगी कि बहुत कम टाइड्स होंगी। तो ये सारी चीज को उन्होंने देखा, मीटियोरोलॉजी डिपार्टमेंट से कंसल्ट किया और उन्होंने डिसाइड किया कि हम 5 जून 1944 को ये लैंडिंग्स स्टार्ट करवाएंगे। बट 4 जून को अटलांटिक महासागर में जो उनकी शिप्स थी वहां से उनको इंफॉर्मेशन मिली कि भैया समुंदर इस समय बहुत ही हलचल कर रहा है, स्टेबल या सॉफ्ट या शांत लहरें नहीं हैं अभी, और अगर आपको बड़े स्केल पे कुछ इन्वेजन करना है तो इस समय हालत अच्छी नहीं है कि आप 5 जून को ये इन्वेजन लॉन्च कर पाओ। तो बहुत, क्योंकि इतना सारे सब कुछ रेडी था, सारे शिप्स आ चुकी थी इंग्लैंड के पोर्ट पे, तो अब बहुत लंबा कैंसिल करना तो पॉसिबल नहीं था कि आप एक महीने बाद करेंगे, ऐसा पॉसिबल नहीं था। तो बहुत सोच विचार करने के बाद जो सुप्रीम कमांडर था इस इन्वेजन का, आइजनहावर, उसने कहा कि ठीक है, 6 जून को सुबह साढ़े पाँच, पाँच बजे यहाँ से सारी शिप्स निकल जाएंगी और इस इन्वेजन को हम स्टार्ट कर देंगे। और दूसरी तरफ जर्मनी की मिलिट्री लीडरशिप के पास ये इंफॉर्मेशन थी कि 2 हफ्ते बहुत ही खराब मौसम रहने वाला है, तो इन 2 हफ्तों में तो कोई भी लैंडिंग्स नहीं होंगी। तो इसीलिए जब 4-5 जून के समय बहुत सारे जर्मन सीनियर ऑफिसर्स वहां पे थे ही नहीं, नॉर्मंडी में, कले में कोई था ही नहीं, वो लोग सब गए हुए थे कहीं और दूसरे दूसरे इवेंट्स को अटेंड करने के लिए। यहां तक कि अरविन रॉमल भी इन्वेजन के समय फ्रांस में नहीं था, वो जर्मनी गया हुआ था, क्योंकि उसको भी ये इंफॉर्मेशन थी कि 2 हफ्ते तो खराबी वेदर है, तो इस समय तो कोई लैंडिंग्स हो ही नहीं सकती। बट चाहे उनको जो भी लग रहा हो, एलाइड लोग अब तैयार थे और 6 जून को Normandy Landings स्टार्ट हुई। अब Normandy Landings को लेके बहुत लोग को ये लगता है कि जो पहली वेव थी सोल्जर्स की वो वो थे जो फाइनली बीचेस पे लैंड कर रहे थे। ऐसा नहीं है।
जो पहला अटैक का वेव था, वो समुद्र से नहीं गया था, वो हवा से गया था। एलाइड पैराट्रूपर्स यानी जो एयरबॉर्न इन्फेंट्री होती है, वो लोग रात के समय, उनका यानी सुबह सुबह एकदम एक डेढ़ बजे वो लोग टेक ऑफ़ किए और यहाँ से ये लोग गए नॉर्मंडी के बीचेस को क्रॉस करके, जो नॉर्मंडी का जो कंट्री साइड है, वहाँ पे एयरक्राफ्ट से ये सारे पैराट्रूपर्स ड्रॉप करना स्टार्ट किए। इनका ये ऑब्जेक्टिव था कि जब यहाँ से मेन इन्वेजन फोर्स आएगी, उनके आने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर जहाँ पे ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट गन्स हैं, बड़ी बड़ी गन्स हैं, उन पोजीशंस को इनको न्यूट्रलाइज करना था। इसीलिए जो मेन लैंडिंग्स हुई उनके पहले एयरबॉर्न इन्फेंट्री लैंड की थी। और ये जो पूरा एयरबॉर्न इन्फेंट्री की कहानी है, इसके ऊपर एक बहुत फ़ेमस सीरीज़ है जिसका नाम है बैंड ऑफ़ ब्रदर्स। उस सीरीज़ में जो अमेरिकन 101 एयरबॉर्न थी उसकी कहानी दिखाई गई है। तो अगर आपने वो सीरीज़ नहीं देखी है तो मैं इसको हाईली रिकमेंड करता हूँ। उसके बाद ब्रिटेन के जितने भी बंदरगाह थे वहाँ से हज़ारों शिप्स चल पड़ी नॉर्मंडी के बीचेस के लिए। जो नॉर्मंडी का कोस्टल एरिया है ये काफी बड़ा है और इसमें जो लैंडिंग्स होने वाली थी ये पाँच बीचेस पे होने वाली थी। ये पाँच बीच थे यूटा, ओमाहा, गोल्ड, जूनो और लास्ट में स्वोर्ड बीच। यूटा और ओमाहा के ऊपर अमेरिकन फोर्सेस मेनली आने वाली थी, गोल्ड और जूनो के ऊपर ब्रिटिश और कैनेडियन फोर्सेस, और जो स्वोर्ड बीच था उसमें ब्रिटिश और फ्रेंच फोर्सेस लैंड करने वाली थी। इन सारे बीचेस के ऊपर अलग अलग टाइम पे अलग अलग वेव्स में सोल्जर्स आने वाले थे। मतलब इस बीच पे आप समझिए साढ़े पांच बजे लैंडिंग स्टार्ट हुई तो उसके एक घंटे के बाद दूसरे बीच पे, उसके आधे घंटे बाद किसी और बीच पे, और ये सारे सोल्जर्स सारे बीस हजार तीस हजार एक साथ नहीं आ रहे थे, ये वेव्स में आ रहे थे, कुछ एक बार कुछ एक बार ऐसे करके लैंड कर रहे थे। तो यूटा बीच के साथ तो ये हुआ कि यहाँ पे जो फोर्सेस लैंड करने वाली थी, क्योंकि समुद्र में लहरें बहुत ऊँची उठ रही थी, तो उस करंट की वजह से जो सोल्जर्स थे उनकी जो लैंडिंग पोजीशन थी उससे एक मील दूर जाके लैंड किए, और इसीलिए फिर उनको जो रेजिस्टेंस था वो थोड़ा अलग मिला और यूटा बीच को इन्होंने रिलेटिवली कम कैजुअलिटीज के साथ कैप्चर कर लिया। जो नेक्स्ट बीच है ओमाहा बीच, ये Normandy Landings का सबसे खूंखार और सबसे ज्यादा घातक बीच साबित हुआ एलाइड लोगों के लिए। ओमाहा बीच पे बहुत सारी चीजें एलाइड फोर्सेस के अगेंस्ट चली गई। पहली चीज, जैसे मैंने कहा कि इंग्लिश चैनल में मौसम खराब होने की वजह से लहरें बहुत ऊँची थी, इसकी वजह से ये लोग समय पे लैंड नहीं कर पा रहे थे। इसके अलावा एलाइड लोगों ने एक स्पेशल टाइप के टैंक बनाए थे जिसको डीडी टैंक कहते थे, डुप्ले ड्राइव। इन टैंक्स की खास बात यह थी कि इनको आप पानी पे अगर लॉन्च कर दोगे तो इनके नीचे एक कैनवस लगा हुआ था और नीचे रोटर्स लगे थे जिससे वो पानी में तैर पाते थे। तो पानी में तैर के फिर वो बीचेस के ऊपर उतर सकते हैं और फिर नॉर्मल टैंक की तरह चल सकते हैं। ये जो टैंक्स थे ये ओमाहा बीच पे एक भी टैंक लैंड ही नहीं कर पाया। इसका रीजन ये था कि लहरें इतनी ऊँची थी इंग्लिश चैनल में कि ये सारे टैंक रास्ते में ही डूब गए, ओमाहा बीच पे लैंड ही नहीं कर पाए। और इसी वजह से जब अमेरिकन सोल्जर्स ने ओमाहा बीच पे लैंड करना स्टार्ट किया तो उनके पास कोई भी आर्मर सपोर्ट था ही नहीं।
और सारी जो जर्मन पोजीशंस थी, मशीन गन पोजीशंस थी, वो ऊंचाई पे थी और उन्होंने फायर करना शुरू किया। जर्मन के पास M G forty two machine gun थी और वो इतना तेज फायर करती थी कि उतनी तेजी से ट्रूप्स लैंडिंग क्राफ्ट से निकल ही नहीं पा रहे थे जितनी तेज यहाँ से फायर कर रहे थे। और इसी वजह से शुरू के एक घंटे में बेतहाशा कैजुअलिटीज हुई अमेरिकन को। वो लोग बीच के ऊपर लैंड ही नहीं कर पा रहे थे, इतना हैवी फायर आ रहा था जर्मन की तरफ से। उसके अलावा एलाइड लोगों का प्लान था कि यहाँ पे लैंडिंग करने के पहले एयरफोर्स से जाके वो जितने भी बीच के ऊपर डिफेंसिव पोजीशंस हैं, मशीन गन पोजीशंस हैं, बंकर्स हैं, उनके ऊपर बॉम्ब ड्रॉप करके उनको डिस्ट्रॉय कर देंगे। बट ओमाहा बीच में प्रॉब्लम हुई कि उस समय मौसम खराब होने की वजह से बादल थे आसमान में, तो जो भी एलाइड एयरक्राफ्ट ऊपर से जा रहे थे और वो बॉम्ब गिरा रहे थे, वो सारे बॉम्ब गिरे जर्मन पोजीशंस के पीछे। तो एक भी बॉम्ब जर्मन डिफेंसिव पोजीशंस पे लगा ही नहीं। तो ओमाहा बीच पे कोई भी डिफेंसिव पोजीशन डिस्ट्रॉय नहीं हुई थी। तो सारे सोल्जर्स उतरे और उनके पास कोई सपोर्ट नहीं था। ना तो उनके पास एयरफोर्स का सपोर्ट था क्योंकि वो जो बॉम्बार्डमेंट था वो फेल हुआ था, ना उनकी नेवी उनको सपोर्ट कर पा रही थी, ना उनके टैंक्स आए थे डीडी टैंक्स। तो एक कंप्लीटली सोल्जर्स अपने आप के ऊपर थे। और इसीलिए जो पहली वेव उतरी ओमाहा बीच पे, वहां पे इतनी हाई कैजुअलिटीज हुई थी कि ऐसा लग रहा था कि ओमाहा बीच पे लैंडिंग्स को थोड़ा डिले करना पड़ेगा। और इसीलिए दूसरी तरफ एक साइड से जो यूएस आर्मी रेंजर्स थे, उन्होंने एक ऊंचाई को चढ़ के वहां पे एक पोजीशन को कैप्चर किया, उन्होंने थोड़ी हेल्प की। और उसके बाद यहाँ पे एक, एक जनरल उतरा, उसने अपने सोल्जर्स को मोटिवेट किया और बहुत ही मुश्किलों से उन्होंने ओमाहा बीच को कैप्चर किया। गोल्ड बीच पे जो लैंडिंग हुई उसमें भी मुश्किलें तो हुई, बट ओमाहा बीच जितनी तकलीफ नहीं हुई। जूनो बीच पे बहुत तकलीफ हुई। आप समझिए कि ओमाहा बीच पे सबसे ज्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ था, उसके बाद जूनो बीच पे। जूनो बीच पे भी बहुत हाई कैजुअलिटीज हुई और स्वोर्ड बीच रिलेटिवली आसान था। तो आप समझिए कि ये जो पूरा नॉर्मंडी के जो पांच बीचेस थे, इन सारे बीचेस पे अलग अलग टाइम पे लैंडिंग्स हुई और जो एकदम एग्जैक्ट प्लान था उसके हिसाब से लैंडिंग्स नहीं हुई। और उन्होंने सोचा था कि रिलेटिवली कम कैजुअलिटीज से हम घुस जाएंगे अंदर, बट वैसा हो नहीं पाया। ओमाहा बीच पे बहुत कैजुअलिटीज हुई। इसलिए कुल मिला के जो पहले दिन के जो ऑब्जेक्टिव थे एलाइड फोर्सेस के कि लैंड करेंगे और बहुत अंदर मूव कर जाएंगे, वो एक भी ऑब्जेक्टिव कंप्लीट नहीं हुआ। फर्स्ट डे वो सिर्फ लैंड ही कर पाए यहाँ पे और एक बीच हेड बना पाए। दूसरी तरफ अब बात की जाए जर्मनी की, तो जो जर्मनी की लीडरशिप थी, जैसे मैंने पहले ही कहा, उनको लग नहीं रहा था कि नॉर्मंडी में इन्वेजन होगा। तो नॉर्मंडी में जो डिफेंसिव जो ट्रूप्स थे वो उतने वेटरन्स नहीं थे, वहां पे उनके पास उतना अच्छा इक्विपमेंट नहीं था। तो यहाँ पे डिफेंसेस रिलेटिवली वीक थे। और उनको जब बताया गया कि हाँ ये नॉर्मंडी में लैंडिंग्स हो रही हैं, तो एक बहुत बड़ी समस्या ये हुई कि कुछ पैंजर डिविजन्स थे जिनका इंचार्ज था हिटलर। मतलब जब तक हिटलर ऑर्डर नहीं देगा तब तक वो पैंजर डिविजन्स मूव नहीं कर सकते थे नॉर्मंडी की लैंडिंग्स को रोकने के लिए। अब बात यह थी कि 6 जून को भाई सुबह हिटलर सो रहा था और उन पैंजर डिविजन्स को मूवमेंट का ऑर्डर दे सकता था सिर्फ हिटलर। और किसी को भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि जाके हिटलर को उठाए और बताए कि भाई नॉर्मंडी में लैंडिंग हो रही है सर, क्या करना है हमको, हमको पैंजर डिविजन्स को छोड़ना चाहिए कि नहीं। तो सबने वेट किया कि हिटलर को उठने दो, उठने दो। और जब हिटलर उठा चार घंटे के बाद इन्वेजन के, तब तक बहुत देर हो चुकी थी और एलाइड लोग अपने बीच हेड्स बना चुके थे। तो बहुत सारे हिस्टोरियंस ऐसा कहते हैं, एक व्हाट इफ सिनेरियो इमेजिन करते हैं, अगर हिटलर का वो दहशत नहीं होती उसके लोगों में, और क्या अगर लोग उसको उठा देते टाइम पे और हिटलर ऑर्डर दे देता पैंजर डिविजन्स को मूव करने के लिए, तो क्या नॉर्मंडी की लैंडिंग उस समय फेल हो जाती और क्या पेरिस का जो लिबरेशन है वो नहीं हो पाता? ये तो नहीं कह सकते कि क्या होता, बट ये जरूर कह सकते हैं कि कुछ ऐसे ही कुछ चंद पल होते हैं पूरी हिस्ट्री में जो बड़े बड़े आउटकम्स को चेंज कर देते हैं। बहरहाल जब एलाइड लैंडिंग्स यहाँ पे हो गई सक्सेसफुल, तो फिर उन्होंने अंदर मूव करना शुरू किया। देखिए ऐसा नहीं था कि उनको बस यहाँ पे लैंड करना था, उनका मेन ऑब्जेक्टिव था कि नॉर्मंडी से अंदर मूव करेंगे और फिर ईस्ट की तरफ मूव करते करते पेरिस में जाके उनको वहां से जर्मन को निकालना था और उसके बाद फाइनली फिर मूव करना था जर्मनी की तरफ। तो ये जो पांचों बीचेस पे लैंडिंग हुई थी, ये सारी जो लैंडिंग फोर्सेस थी ये आपस में लिंक अप हुई 12 जून को, आप समझिए। तो ऐसा नहीं था कि ये लैंड किया और तुरंत उसी दिन आपस में मिल रहे हैं, ऐसा नहीं था। छह दिन लग गए उनको आपस में सब लोग एक साथ लिंक अप होने के लिए। But overall Normandy landing successful हुई। इन लैंडिंग्स में एलाइड लोगों ने लगभग एक लाख साठ हजार सोल्जर्स को यहाँ पे लैंड करवा दिया था। इसमें पांच हजार से ज्यादा शिप्स लगी थी और कितने सैकड़ों लैंडिंग क्राफ्ट लगे थे, हजारों एयरक्राफ्ट लगे थे। नॉर्मंडी लैंडिंग्स के बाद अब एक प्रॉपर चैनल बन चुका था। ब्रिटेन से लगातार रीइंफोर्समेंट्स फ्रांस के अंदर आ रहे थे, क्योंकि उन्होंने ये जो नॉर्मंडी के बीचेस हैं इनको उन्होंने कैप्चर कर लिया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एम्फीबियस इन्वेजन में, जब आपके ट्रूप्स पानी के रास्ते से जमीन पर लैंड करते हैं तो ऐसा ही नहीं है कि वो लैंड कर गए और अब वो आगे चले जाएंगे। आपको ये इंश्योर करना है कि जो ट्रूप्स आगे जा रहे हैं उनके पीछे लगातार सप्लाई लाइंस बनी रहे, उनको जितना असला चाहिए, बारूद चाहिए, इक्विपमेंट चाहिए, टैंक चाहिए, मेडिकल सप्लाईज, सब कुछ उनको मिलता रहे। और अब ये चैनल क्रिएट हो चुका था। तो इसीलिए कहते हैं कि ये जो ओवरऑल नॉर्मंडी लैंडिंग्स थी और खासकर डी डे जो था 6 जून 1944, इस दिन से जर्मनी की फ्रांस में हार होने की शुरुआत हो गई। और इस सब में एक बहुत कमाल की बात क्या है कि 6 जून हो गया, 7 जून, 8 जून, आप समझिए कि हफ्तों तक अभी भी जर्मनी की लीडरशिप को लग रहा था कि जो नॉर्मंडी में लैंडिंग्स हुई है वो असली लैंडिंग्स नहीं है, असली लैंडिंग्स कले से आएंगी।
सिर्फ उस दिन भी नहीं, हफ्तों तक जर्मन्स यही सोच के बैठे थे कि कले में रहेंगे, कले में रहेंगे, क्योंकि वहीं पे रियल लैंडिंग आने वाली है। इतने बड़े धोखे में थे जर्मन्स, और इसीलिए कहते हैं कि ऑपरेशन फोर्टिट्यूड और ऑपरेशन बॉडीगार्ड जो डिसेप्शन प्लान था एलाइड फोर्सेस का, वो कंप्लीटली सक्सेसफुल हुआ, क्योंकि जर्मन्स को हवा ही नहीं थी कि जो नॉर्मंडी में लैंडिंग्स हुई हैं वही मेन लैंडिंग्स हैं। और इसीलिए फिर जो जून 1944 में लैंडिंग्स हुई थी, उसके अगले ही महीने जुलाई 1944 में 20 जुलाई को एक बहुत बड़ा असैसिनेशन अटेम्प्ट हुआ हिटलर के ऊपर। उसको मारने की कोशिश की गई, क्योंकि लोगों को लगा था कि अब ये नॉर्मंडी में लैंडिंग्स हो चुकी है, अब हम लोग हार जाएंगे। और हिटलर इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं था कि भाई हम पीस टॉक्स करते हैं, हम बंद करते हैं लड़ाई को। और ये जो हिटलर को जो असैसिनेशन अटेम्प्ट हुआ था, इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है, और एक बहुत ही फेमस मूवी है जिसमें टॉम क्रूज हीरो है, तो अगर आपको मूवी का नाम पता है तो मुझे कमेंट्स में बताना। पूरे नॉर्मंडी के इन्वेजन के बारे में और डी डे के बारे में और बैटल ऑफ नॉर्मंडी के बारे में अगर आपको पढ़ना है तो मैं आपको एक बहुत कमाल की बुक रिकमेंड करूंगा। उस बुक का नाम डी डे है, D Day the battle for Normandy. इस बुक को लिखा है एंटनी बीवर ने, बहुत ही अच्छे हिस्टोरियन है ये। पूरे नॉर्मंडी के बारे में अगर आपको छोटी छोटी डिटेल्स चाहिए कि कितने ट्रूप्स लगे, कैसे कैसे प्लानिंग हुई, ये सारी चीज बहुत ही अच्छे से इस बुक में डिस्क्राइब किया है। यार डी डे के बारे में बहुत सारी और भी बुक्स हैं जो बहुत कमाल कमाल की हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको एक दो रिकमेंडेशन और दूंगा। एक तो D Day by Antony Beevor, एक बुक है द लॉन्गेस्ट डे, वो आप जरूर पढ़िए, उसमें ओमाहा बीच के ऊपर बहुत फोकस किया गया है। फिर एक दूसरी बुक है डी डे, उसको लिखा है स्टीफन एम्ब्रोस ने, जो वही बंदा है जिसने बैंड ऑफ ब्रदर्स लिखी है, तो वो भी एक बहुत अच्छी बुक है। तो ये कुछ क्लासिक्स हैं Normandy Landings के बारे में। उन सारी बुक्स का लिंक आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जो मेरी पूरी वर्ल्ड वॉर टू की सीरीज है, जैसे मैंने कहा कि ये एपिसोड 56 था, तो इसका जो नेक्स्ट एपिसोड है एपिसोड 57, उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपको जनरली हिस्ट्री में इंटरेस्ट है तो आप मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरा इंस्टाग्राम पेज जिसका नाम Jigyasium है उसको आप फॉलो कर सकते हैं।